Welcome students and all the viewers on my YouTube channel Physics with Muhammad Arafat Khan. Subscribe के साथ स्टार्ट कर दें और बेल आइकन को भी हिट कर दिएगा ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशंस वीडियोस की मिल सके। ओके, class 11 के चैप्टर gravitation को कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, class 11 के साथ साथ class 10 का भी ये टॉपिक है, क्योंकि ये टॉपिक्स जो है वो दोनों क्लासेस के अंदर सेम ही होता है। gravitation का आ, मतलब जो चैप्टर है उसको कंटिन्यू करते हैं। और मैंने जो लास्ट वीडियो अपलोड करी थी that was weightlessness ना, हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था कि Weightlessness क्या होता है, क्यों होता है। मैंने आपको बताया था कि Weightlessness दो दो कंडीशंस में होता है, या तो ग्रेविटी ना हो तो Weightlessness कंडीशन आप अचीव कर सकते हैं, या फिर ग्रेविटी होने के बावजूद आप Weightlessness की कंडीशन को अचीव कर सकते हैं। तो हमने सेकंड वाली कंडीशन को डिस्कस किया था कि ग्रेविटी के होते हुए Weightlessness कैसे हो सकता है। We have discussed it in detail, हम पढ़ चुके हैं। तो अगर आप मेरी वीडियो Uh, मतलब वो वाली नहीं देखी, अगर आप uh, सिर्फ डायरेक्टली ये वीडियो चेक कर रहे हैं Artificial gravity या फिर Weightlessness in satellites को, तो पहले आप वो तो देख लो। वहां पर मैंने डिटेल में आपको बताया था कि Weightlessness होता क्या है, किस तरीके से हम अचीव कर सकते हैं। अच्छा खैर, उस वाली वीडियो में Weightlessness को पढ़ने के बाद मैंने आप सबसे सबसे एंड के अंदर एक क्वेश्चन किया था और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने वो क्वेश्चन समझने के बाद, सुनने के बाद कमेंट्स में आंसर भी दिया। आज मैं आपके उन कमेंट्स पर रिएक्ट करने वाला हूं, उन कमेंट्स को हम चेक करने वाले हैं। क्या आपने कमेंट्स में किन किन स्टूडेंट्स ने आंसर दिया, मैं बाकायदा नाम के साथ मेंशन करूंगा, हो सकता है आपको स्क्रीन पर भी शो करवाऊं, और उन कमेंट्स को हम डिस्कस करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि आपने क्या कमेंट किया और इसमें ये क्या सही है या क्या गलत है। लेकिन ये कमेंट्स वाला सेक्शन हम करेंगे थोड़ी देर बाद, इसी वीडियो के अंदर थोड़ी देर बाद। सबसे पहले हम चलते हैं टॉपिक के इस सेक्शन की तरफ, ठीक है। मैं पूरी वीडियो की बात नहीं करूंगा, मैं बीच में ही ये सेक्शन पढ़ाने के बाद मैं आपको फिर कमेंट्स की तरफ जाऊंगा। पहले मैं आपको बताऊं, पहले मुझसे आप देख लें, मुझसे सीख लें कि satellites में जो Weightlessness होती है, ये क्वेश्चन था ना मेरा, मेरा क्वेश्चन क्या था कि भाई अर्थ के बाहर जो satellites, स्पेस स्टेशंस जो रिवॉल्व कर रहे होते हैं, उसमें जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं वो वेटलेस हो जाते हैं, मतलब वो वो फ्लाई कर रहे होते हैं, उड़ रहे होते हैं, मतलब उनका वेट वहां पर जीरो हो जाता है। तो मेरा क्वेश्चन उस वीडियो में ये था कि वहां पर उन satellites के अंदर जो एस्ट्रोनॉट्स का वेट जीरो हो जाता है वो किस वजह से हो जाता है। ये मेरा क्वेश्चन था जिसका आप सब ने, काफी सारे स्टूडेंट्स ने, सब ने तो नहीं, काफी सारे स्टूडेंट्स ने जवाब दिया कमेंट्स के अंदर। I am going to discuss those answers in this video. इसको चेक करते हैं, ठीक है। सबसे पहले <clears throat> मैं आपको बताता हूं कि satellites में बेसिकली जो होता है <clears throat> वो Weightlessness क्यों होता है। चलें भाई, क्या कहा था मैंने आपको उस वीडियो का जो लास्ट पॉइंट था, सबसे लास्ट पॉइंट वो क्या था? डेफिनेशन ऑफ the weightlessness. पूरी डेरिवेशन की थी हम लोगों ने, बड़ी सी डेरिवेशन की थी, और उस डेरिवेशन यानी केसेस पढ़े थे आप लोगों ने। <clears throat> केसेस को पढ़ने के बाद सबसे लास्ट में यहां पर इस तरफ मैंने लिखी थी Weightlessness की डेफिनेशन, और उसमें लिखा हुआ था Weightlessness होता क्या है। Weightlessness क्या था भाई, याद है? भूले तो नहीं हो, भूलना नहीं चाहिए, है ना। लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि Weightlessness एक ऐसी स्टेट होती है जिसमें बॉडी फ्री फॉल करती है, फ्री फॉल। अच्छा, फ्री फॉल वाली कंडीशन क्या बताऊं, Weightlessness का मतलब क्या होता है, मैं यहां पर लिखता हूं, देखें, Weightlessness का मतलब क्या होता है, फ्री फॉल, फ्री फॉल। और फ्री फॉल का मतलब क्या होता है, बॉडीज अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity के साथ towards the centre of the earth move करती हैं, इसको हम कहते हैं फ्री फॉल। यानी कि अगर बॉडी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन के साथ towards the centre of the earth move कर रही है, इसको हम क्या बोलते हैं, फ्री फॉल। तो मैं इसको और क्लियरली करके लिख देता हूं, मोशन ऑफ बॉडीज विद, या पहले लिखते हैं towards, towards the centre of earth with 9.8 metre per second square. Weightlessness कब होता है? जब फ्री फॉल करती हैं बॉडीज। फ्री फॉल क्या होता है? फ्री फॉल ये होता है, यानी कि हर वो बॉडी, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, क्योंकि satellites में Weightlessness की सारी कहानी इस वाले पॉइंट पर है, ठीक है। ओके, फ्री फॉल कब होता है? जब भी कोई बॉडी, जिस बॉडी की भी एक्सेलरेशन 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगी, कितनी एक्सेलरेशन होगी बॉडीज की? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगी, और जाहिर सी बात है कहां की तरफ होगी? Towards the centre of the earth. यानी कि अगर फ्री फॉल कंडीशन हो गई, अगर बॉडी की एक्सेलरेशन 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाए, कहां की तरफ? Towards the centre of the earth, तो वो अचीव कर लेता है कौन सी स्टेट को? फ्री फॉल को। और फ्री फॉल अगर हो गई, इसका मतलब उस बॉडी का वेट खत्म, उस बॉडी का वेट जीरो, तो उसको हम कहेंगे कि वो क्या फील करेगा? Weightlessness फील करेगा। समझ रहे हैं? तो इस वाली कंडीशन को ध्यान में रखिएगा, ये Weightlessness इस वाली कंडीशन पर डिपेंड करती है, ठीक है। Weightlessness होती ही ये वाली कंडीशन है, ये मैं आपको बता चुका हूं, थोड़ा सा रिपीट कर दिया मैंने। अगर आप लोग मतलब जैसे नहीं देखी होगी वीडियो तो आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ आ, आ गया होगा कि Weightlessness की कंडीशन बेसिकली होती क्या है। ओके, अब चलते हैं Weightlessness in satellites की तरफ। मैं एक काम ही करता हूँ, यहाँ पर सैटेलाइट को बनाने की कोशिश करता हूँ ताकि बेसिकली आपको समझ आए कि आज का कॉन्सेप्ट हमारा है क्या। सबसे पहले मैं यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ एक अर्थ, आ, ये आ गया अर्थ, ठीक है, ये आ गया अर्थ का सेंटर, और एक कोई भी सैटेलाइट बना देता हूं जो कि हमारे अर्थ को क्या कर रही होगी, रिवॉल्व कर रही होगी। लेट सपोज मैंने वो सैटेलाइट यहाँ पर ड्रॉ करी, ठीक है, सैटेलाइट बना रहा हूँ भाई मैं, कोई बहुत आलीशान कोई ड्राइंग नहीं कर रहा, बस सिंपल एक सैटेलाइट बना देते हैं कि हाँ भी लगे ये सैटेलाइट है, नहीं भी लगे तो समझ जाना यार सैटेलाइट है भाई, है ना।
It is a satellite. मान लो सर की बात कि ये सैटेलाइट है। अच्छा, ये सैटेलाइट है जो कि हमारे अर्थ के सराउंडिंग में रिवॉल्व कर रही है, ठीक है। ये देखिए मैं इसका ऑर्बिट बना देता हूँ, ये ऑर्बिटल मोशन में होती है, है ना। ये आ गया इसका सैटेलाइट का orbit, orbiting around the earth. Okay, अच्छा, आ, हर वो ऑब्जेक्ट जो कि सर्कुलर पाथ पर रिवॉल्व कर रहा होता है, सर्कुलर पाथ पर घूम रहा होता है, तो उसके पास एक एक्सेलरेशन लाजमी होती है जिसको हम कहते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। पढ़ा चुका हूँ उसके बारे में आपको। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन हमेशा हमेशा कहाँ की तरफ होती है? Towards the centre of the circle. अगर ये ऑर्बिट है इस सैटेलाइट का, तो इस ऑर्बिट का सेंटर क्या है? जो अर्थ का सेंटर है। सिंपल सी बात है। क्या कह रहा हूं मैं? इस सैटेलाइट का जो ऑर्बिट है, इस ऑर्बिट का सेंटर भी वही है जो अर्थ का सेंटर है। इसका मतलब मैं कहूंगा इस सैटेलाइट की जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगी वो कहां की तरफ होगी? Towards the, towards the centre of the earth. ये आ गई इसकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि ये अर्थ को रिवॉल्व कर रहा है और इसी ऑर्बिट का भी सेंटर अर्थ का ही सेंटर होगा। तो सैटेलाइट की सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की direction towards the centre of the earth, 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 कहीं पर भी चले जाए। आगे चलते हैं। अच्छा, centripetal acceleration of the satellite को डिस्कस करते हैं। डायरेक्शन तो आ गई, अब इसकी, अ, मैग्नीट्यूड की बात करते हैं। जो satellites घूम रही होती हैं, रिवॉल्व कर रही होती हैं स्पेस स्टेशंस, उनकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो कितनी जाती है? आपको पता है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर ओवर आर, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। satellites की जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है, जिस स्पीड के साथ वो घूम रही होती है, वो this is orbital velocity of the satellite and this is the orbit radius, not the radius of the earth, this is the orbit radius of the earth, इसकी हम बात कर रहे हैं, this is the orbit radius. Satellites की ऑर्बिटल वेलोसिटी और उनका ऑर्बिट रेडियस, जब आप इसका वैल्यूज पुट करते हैं तो इनकी वैल्यूज ऑलमोस्ट बन जाती हैं 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब आप गौर से सुनिएगा, ये मैंने सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू लिखी और ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू पता है किसकी है? ये इन satellites की हो जाती है, मतलब इनकी ऑर्बिटल वेलोसिटी और इनका जो ऑर्बिट रेडियस होता है, ठीक है, इनकी वैल्यूज कुछ ऐसी हो जाती हैं कि जब आप इनको वैल्यूज को पुट करते हैं तो इनकी एक्सेलरेशन सेंट्रीपिटल कितनी हो जाती है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अच्छा, अब रिपीट करते हैं, सैटेलाइट की सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड कितना? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कहां की तरफ है? Towards the centre of the earth. Now let's repeat this point. हर वो बॉडी जिसकी एक्सेलरेशन 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो और कहां की तरफ हो? Towards the centre of the earth. कोई भी बॉडी अगर इस कंडीशन को अचीव कर लेगा तो हर उस बॉडी का जो वेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, weightlessness. इसका मतलब इस सैटेलाइट के अंदर जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं ना, जो फ्लाई कर रहे होते हैं, उड़ रहे होते हैं, है ना, स्पेस स्टेशन में आप देख रहे होते होंगे डॉक्यूमेंट्रीज के अंदर, तो वो जो Weightlessness फील करते हैं ना, वो पता है वो इस वजह से Weightlessness फील करते हैं क्योंकि इनकी जो centripetal acceleration towards the centre of the earth होती है वो इतनी हो जाती है, समझ रहे हैं, तो जिसकी वजह से वो Weightlessness फील करते हैं। अच्छा, अब एक काम ही करते हैं, मैंने आपको इसका बेसिकली रीजन बताया कि जो एस्ट्रोनॉट्स फील करते हैं Weightlessness <coughs> वो क्यों करते हैं, उनकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड 9.8 हो जाता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और होता कहां की तरफ है, towards the centre of the earth. ये कंडीशन अचीव हो गई जिसकी वजह से satellites के अंदर एस्ट्रोनॉट्स Weightlessness फील करते हैं। मैं काम ही करता हूं, सबसे पहले ये वाला पॉइंट यहां पर लिख देता हूं, उसके बाद अब इस सेक्शन को पढ़ाने के बाद मैं आपके कमेंट्स की तरफ जाता हूं। जिन जिन स्टूडेंट्स ने मुझे कमेंट्स में आंसर दिए उन कमेंट्स को मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। सबसे पहले मैं इस पॉइंट को यहां पर लिखने जा रहा हूं। क्या पॉइंट क्या लिखेंगे, uh, astronauts, astronauts in satellites feel weightlessness, feel weightlessness, feel weightlessness because their, because their centripetal acceleration, because their centripetal acceleration, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होती कहां की तरफ है, towards the centre of the earth. मैं यहां पर आगे ब्रैकेट में लिख देता हूं, towards the center of earth is approximately equal to, is approximately equal to 9.8 meter per second square। मतलब ये satellites के अंदर जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं वो इस कंडीशन को अचीव कर लेते हैं, फ्री फॉल कंडीशन को अचीव कर लेते हैं। वो फ्री फॉल होते नहीं है, लेकिन मुस्तकिल घूमने की वजह से, मुस्तकिल रिवॉल्व करने की वजह से एक तरीके से वो फ्री फॉल कंडीशन को ही अचीव कर लेते हैं। तो एस्ट्रोनॉट्स फ्री फॉल कंडीशन को अचीव कर लेते हैं जिसकी वजह से उनके वेट्स हो जाते हैं जीरो। सो एस्ट्रोनॉट्स, ये एमसीक्यूज आता है तो ये बात ध्यान में रखिएगा, astronauts feel weightlessness because of free fall motion, वो फील करते हैं फ्री फॉल, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो ये रीजन मैंने आपके सामने लिख दिया, astronauts in satellite feel weightlessness because their centripetal acceleration, यानी कि कहां की तरफ, towards the centre of the earth is approximately equal to 9.8 metre per second square. अब चलते हैं आप लोगों के कमेंट्स की तरफ। मैं चेक करता हूं कि किन स्टूडेंट्स ने मुझे क्या कमेंट्स किए थे, मैं उसके ऊपर मतलब बेसिकली आपको अपना आंसर बताऊंगा कि हाँ भी आपने सही कहा या बेसिकली गलत कहा। गलत कहा नो इशू, आपने ट्राई किया, आपने ट्राई किया कि हाँ भाई आंसर देते हैं, वो भले से अलग बात है। आप देखो गलत भी आंसर दे रहे हैं ना, इसका मतलब आप ट्राई कर रहे हो, आपका ट्राई करना ही आपकी लर्निंग होती है। अब देखो आपने गलत आंसर दिया, मैं आपको आंसर दूंगा, मैं आपको जवाब दूंगा कि आपका आंसर ये गलत क्यों है। अब चलते हैं कॉमेंट्स की तरफ। अब डिस्कस करने जा रहे हैं हम लोग बेसिकली आपके कमेंट्स को और देखते हैं किन स्टूडेंट्स ने क्या आंसर दिए। मैं सारे ट्राई करूंगा कि सारे डिस्कस कर लें, तो देखते हैं मैं किन स्टूडेंट्स के यहाँ पर कमेंट्स को डिस्कस करता हूँ कि आप लोगों ने क्या आंसर्स दिए। स्टार्ट करते हैं। हमारे पास इस वीडियो पे, मेरी वीडियो पे सबसे पहले मैं कमेंट चेक करूँ तो कमेंट आया हुआ है आसिफ खुराना का। बेसिकली उनका कमेंट है, आंसर है, वो लिखा वो लिखते हैं, sir above the surface of earth gravitational acceleration gravitation acceleration is decreases. अच्छा देखो आसिफ, एक बात ध्यान में रखिएगा, वही वाली बात, जो satellites रिवॉल्व करती है ना, satellites का जो ऑर्बिट होता है वो हमारे अर्थ के सरफेस से बहुत करीब होता है। मतलब इसको हम कहते हैं ये ऑलमोस्ट अर्थ के सरफेस के बहुत करीब है, मतलब मतलब इतना ज़्यादा ही हाइट पर नहीं जा रही होती एज कंपेयर टू, हाँ भाई अगर आप बात करें मून की, मून कितनी दूर होता है हमारे अर्थ से ना, कितनी ज़्यादा दूर होता है मून हमारे अर्थ से, उसके बावजूद वो जो मून है वो हमारे अर्थ को घूम रहा है, रिवॉल्व कर रहा है। अगर इतना बड़ा ऑब्जेक्ट हमारे अर्थ को इतनी दूर होने के बावजूद रिवॉल्व कर रहा है, इसका मतलब अर्थ की ग्रेविटी वहां तक मौजूद है, मून तक मौजूद है, उसके बावजूद वो रिवॉल्व कर रहा है, तो सैटेलाइट तो बहुत करीब है हमारे अर्थ के सरफेस के, मतलब ये ऑलमोस्ट सरफेस पर ही है। तो यहां पर अर्थ की ग्रेविटी स्ट्रांग है, जहां पर satellites होती हैं यहां पर अर्थ की ग्रेविटी स्ट्रांग होती है, तो इसका मतलब ये आंसर नहीं है। जी की वैल्यू है, ग्रेविटी की वैल्यू है। बहुत सारे स्टूडेंट्स यही कहते हैं, मैं अब देखिएगा कितने सारे कमेंट्स हो सकता है आए कि सर जो है वो, हाँ मैंने पढ़े थे कमेंट्स, उसमें उन्होंने यही कहा था सर ग्रेविटी नहीं होती। ये बात ध्यान में रखिएगा, ग्रेविटी नहीं होती, ये आंसर नहीं है। अपने जहनों से ये आंसर को डिलीट कर दो कि satellites की तरफ मतलब यहां पर ग्रेविटी नहीं होती जिसकी वजह से वो weightlessness फील करते हैं, ऐसा नहीं है। यहां पर ग्रेविटी है, जब भी तो satellites घूम रही हैं। भाई ग्रेविटी नहीं होती तो सैटेलाइट कैसे घूमती? वो इतना दूर जो मून है हमारी सैटेलाइट से भी बहुत ज्यादा दूर होता है मून, वो इतने बड़ा ऑब्जेक्ट हमारी अर्थ को घूम रहा है हमारी अर्थ की ग्रेविटी की वजह से, तो ये satellites क्या हैं? छोटे छोटे से ऑब्जेक्ट्स हैं, समझ रहे हो? तो जिन जिन्होंने मुझे आंसर दिए थे जीरो ग्रेविटी वाले, वो आज से अपने जहनों से ये आंसर डिलीट कर दो कि सर ग्रेविटी नहीं होती वहां पर, ग्रेविटी है। ग्रेविटी होने के बावजूद weightlessness क्यों होता है satellites के अंदर? Because of free fall. और फ्री फॉल की कंडीशन कैसे अचीव हुई? मैंने आपको जो यहां पर बताई बात कि उनकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाती है। आगे चलते हैं, एक और कमेंट चेक करते हैं। आसिफ खुराना को बात समझ आ गई होगी। देन वी हैव अलीजा अराई। नेक्स्ट कमेंट है, ये लिखती है आंसर के अंदर, sir answer of your question is maybe because there is no opposition of force of gravity. Okay Aliza, आपका आंसर इस सेंस में मैं ठीक कह सकता हूं, वो ये कि देखो जब कोई ऑब्जेक्ट फ्री फॉल करता है ना, फ्री फॉल वाली कंडीशन में ग्रेविटी का ओपोजिट कुछ नहीं होता। ये आपकी बात 100% करेक्ट है। मतलब मैं अगर किसी Weightlessness मशीन को, उसको अपना किसी वेट मशीन पे खड़ा हुआ हूं तो मेरा वेट मशीन वेट उसी सेंस में बताएगी जब मैं उसके ऊपर खड़ा हूंगा और मुझ पर रिएक्शन हो रहा होगा बेसिकली ना, तो रिएक्शन ओपोजिट फोर्स है, तो ग्रेविटी का ओपोजिट होगा, ओपोजिट ओपोजिट फोर्स होगी तो ही आपका वेट पता चलता है बेसिकली। आपका आंसर इस सेंस में मैं कहूंगा कि अलीजा आपका आंसर इस सेंस में करेक्ट है कि opposition of force of gravity वहां पर नहीं होती है, और वो क्यों नहीं होती? फ्री फॉल की वजह से। ठीक है, करेक्ट। ओके, नेक्स्ट चेक करते हैं। अलिशबा शेख का आंसर है, ये लिखती हैं कि because no gravity in space. आगे वही वाली बात देखो अलिशबा, और अलिशबा जैसे अगर किसी ने भी आंसर दिया होगा तो ध्यान में रखिएगा यहाँ पर ग्रेविटी है। अभी मैं आपको बता चुका हूँ थोड़ी देर पहले कि यहाँ पर ग्रेविटी होती है, ग्रेविटी होने के बावजूद Weightlessness क्यों नहीं होता? फ्री फॉल की वजह से। आगे चलते हैं अलिशबा के अलावा और किस किस ने हमें आंसर दिया। लॉस गर्ल, ये नेम लिखा हुआ है आईडी का, ठीक है ना, लॉस गर्ल आंसर लिखती हैं, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर Weightlessness हमारे पास एपरेंट वेट है और apparent weight due to tension in the string है, तो मे बी वहां टेंशन ना होने की वजह से वेटलेस हो जाता हो। ठीक है, अलीजा का आंसर था वो ओपोजिट फोर्स की सेंस में कह रही थी, ओपोजिशन ऑफ ग्रेविटी, और ये बेसिकली टेंशन की बात कर रही है, लॉस गर्ल जो भी हैं। ओके, ये टेंशन की बात कर रही है, जाहिर सी बात है टेंशन भी ग्रेविटी का ओपोजिट होता है। याद है वो Weightlessness के अंदर ऑब्जेक्ट का वेट डाउनवर्ड था तो टेंशन ओपोजिट थी, वो ओपोजिट फोर्स में आ रहा था। ठीक है, तो जब तक फ्री फॉल नहीं होता, ओपोजिट फोर्स होती है तो वेट होता है। बिल्कुल ठीक कहा अलीजा ने भी ठीक कहा था, ओपोजिट फोर्स की वजह से आपके आंसर्स के सेंस दूसरे थे, लेकिन आप ठीक करें। ठीक है, तो अब ये जो लॉस गर्ल ने कमेंट किया, इन्होंने कहा कि बेसिकली सर टेंशन नहीं है, और टेंशन का मतलब वही सेंस आ गया, ओपोजिट फोर्स नहीं है, और ओपोजिट फोर्स क्यों खत्म हो गई? क्योंकि फ्री फॉल है। हर वो ऑब्जेक्ट जो कि फ्री फॉल करता है, फ्री फॉल वाली कंडीशन में ग्रेविटी की ओपोजिट फोर्स नहीं होती, जिसकी वजह से उसका वेट जीरो हो जाता है। नेक्स्ट कमेंट चेक कर लेते हैं भाई। नेक्स्ट कमेंट में हमारे पास कौन है? uh, रिजवान आफरीदी। रिजवान आफरीदी लिखते हैं सर जी क्योंकि स्पेस में ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होती। रिजवान बात समझ आ गई, फोर्स होती है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी होती है, ठीक है ना। Then we have fashionable people clicks, ये हैं कोई, ठीक है, इनका कमेंट है। Second reason of weightlessness is zero value of tension, यही है, मतलब पूछना चाह रहे हैं कि टेंशन की वैल्यू नहीं है। ठीक है, टेंशन की वैल्यू क्यों नहीं है, आप लोगों ने ये बात ध्यान में रखनी है। फ्री फॉल की वजह से टेंशन की वैल्यू नहीं है या अपोजिट फोर्स नहीं है, ये इसका बेसिकली रीजन है। Okay, then we have मलाइका नवीद, मलाइका नवीद कहती हैं sir because of no gravity in space. Malaika याद रखिएगा ग्रेविटी होती है स्पेस के अंदर, बल्कि सैटेलाइट करीब है और मून बहुत दूर है, वहां तक ग्रेविटी है तो यहां तक भी ग्रेविटी हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। Okay, then we have Shiraz, Shiraz Mehsud, hundred percent इन्होंने वही बात लिखी जो मैंने अभी आपको बताई। ये लिखते हैं sir due to free fall motion. Excellent Shiraz, आपने पढ़ा हुआ होगा, आपको बात समझ आई भी होगी, आप समझ गए बात को, due to free fall motion. Shiraz का जो आंसर है वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, फ्री फॉल मोशन की वजह से, ठीक है। और करेक्ट आंसर अलीजा का और किसका, लॉस गर्ल शायद कुछ था, उनका भी करेक्ट आंसर था। वो एक कह रही थी टेंशन नहीं होने की वजह से और एक कह रही थी opposite of opposite of gravity की वजह से, तो वो उसी सेंस में आ रहा है, फ्री फॉल की सेंस में आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही है। हम्माद नसीम कहते हैं sir there is no, because there is no gravity. Hammad और हम्माद जैसे आंसर जिस जिसने दिए थे कि sir there is no gravity, उनको अब आप बात समझ आ गई होगी कि ग्रेविटी होती है। अपने जहनों से आप ये बात निकाल दिएगा कि सर वहां पर ग्रेविटी नहीं होती जिसकी वजह से एस्ट्रोनॉट्स Weightlessness फील करते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे इस आज की वीडियो का फर्स्ट सेक्शन कंप्लीट, satellites में वेटलेस Weightlessness होने का रीजन। अब देखें आगे चलते हैं इसके नेक्स्ट सेक्शन में। एस्ट्रोनॉट्स को कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे नासा का आप बात कर लें, वो बड़ी बड़ी कंपनीज बाहर भेजते हैं, आ, हमारे स्पेस में भेजते हैं। ऐसे थोड़ी भेजते कि वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करते हैं और आप ऊपर जाएं, ऊपर जाके बताइएगा मज़ा आया हवा में उड़ने का, कैसा फील हुआ, आप खेल कूद के आ जाएं वहाँ पर हवा में उड़ के फ्लाई करके वापस आ जाए और बताइएगा कैसा लगा, हम भी जाएंगे दूसरों को भी भेजेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है, वो मिशनरी पीपल होते हैं, वहाँ पर मिशंस होते हैं, उनके टास्क होते हैं, तो वो वो फ्लाई करने के लिए नहीं जाते। आपको पता है Weightlessness, वो जो फ्लाई कर रहे होते हैं वो थोड़ी देर के लिए फन जरूर होता है, भाई हवा में उड़ गए, फन है, मजा आ रहा है, खुशी हो रही है, लेकिन वो हमेशा आपको खुशी नहीं देगी कंडीशन, आपको परेशानी होना स्टार्ट हो जाएगी, आप तंग होना स्टार्ट हो जाएंगे। ग्रेविटी एक नेमत है, ये ब्लेसिंग है हमारे लिए, समझ रहे हो। तो वहां पर वो एस्ट्रोनॉट्स पता है वो अपनी मर्जी से काम नहीं कर सकते, उनका खाना पीना लिखना विखना सब कुछ मतलब मतलब मूव करना सैटेलाइट के अंदर वो बड़ा प्रॉब्लम हो जाती है। तो वहां पर ग्रेविटी पैदा की जाती है। तो हमारे पास दो किस्म की ग्रेविटीज होती हैं, एक होती है नेचुरल, जैसे अर्थ, जैसे हर प्लेनेट, जैसे हर स्टार की अपनी ग्रेविटी होती है, वो नेचुरल होती है, और एक होती है आर्टिफिशियल जो हम लोगों ने बना दी, जो मैन मेड होती है, Artificial gravity. तो उस सैटेलाइट के ऊपर जैसे ही Weightlessness की कंडीशन अचीव हो जाती है तो वहां पर हमें ग्रेविटी की जरूरत पड़ती है, जिसकी वजह से वहां पर ग्रेविटी पैदा की जाती है। तो अगर हम पैदा कर रहे हैं तो ये तो नेचुरल हो ही नहीं सकती, it will be artificial gravity. तो अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, इसी टॉपिक के अंदर जो नेक्स्ट सेक्शन है वो क्या कि इस Weightlessness की कंडीशन को खत्म करने के लिए, ताकि एस्ट्रोनॉट्स अपने अपने काम भरपूर तरीके से कर सकें, वहां पर हमें पैदा करनी होगी ग्रेविटी, जिसको हम कह देंगे artificial gravity. Now we are going to discuss this के how to produce artificial gravity there. तो हमारा जो नेक्स्ट सेक्शन स्टार्ट हो रहा है वो क्या, Artificial gravity, Artificial gravity, ठीक है। अब हम ये डिस्कस करते हैं कि हमारे पास किसी भी सैटेलाइट के अंदर Artificial gravity को पैदा करने का, प्रोड्यूस करने का क्या, क्या तरीका हो सकता है। ऐसा करने के लिए मैं काम ये करता हूँ, यहाँ पर एक डायग्राम बनाता हूँ, एक सैटेलाइट बना के दिखाता हूँ आपको। और सैटेलाइट की मैं ऐस-, ऐसी की ऐसी नहीं बना रहा, लेट सपोज मैं इसका कोई हाफ पार्ट बना देता हूँ, ये वाला, ये दो कंडीशन दिख रही है आपको, मैं इसका हाफ पार्ट बना देता हूँ। लेट सपोज हमारे पास एक सैटेलाइट है कुछ इस तरीके से, ठीक है, अ, ये आ गई एक सैटेलाइट और इस सैटेलाइट का एक्सिस बिल्कुल मिडिल पोर्शन आ गया। अच्छा, इस अगर सैटेलाइट की हम बात करें, अ, ये पता नहीं क्या बन गया, आपको लग रहा होगा सर क्या बना दिया आपने, ये कोई डंबल डंबल लग रहा है या फिर कुछ और, अ, कोई बोन हड्डी जो डॉग्स बेसिकली अक्सर डॉग्स के साथ नजर आती है आपको ना, वो लग रही होगी। खैर ये सैटेलाइट है एक, ठीक है। सैटेलाइट के हमारे पास दो चैम्बर्स हैं, एक चैम्बर ये रहा, एक चैम्बर ये रहा, ये आ गया इसका बिल्कुल मिडिल पार्ट जिसको हम कह सकते हैं ये इसका एक्सिस आ गया। अब देखें Artificial gravity का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसको हम डिस्कस करते हैं बहुत अच्छी तरीके से कि किस तरीके से आप इसको, अ, प्रोड्यूस कर सकते हैं। Artificial gravity को, अ, पैदा करने के लिए स्टूडेंट्स के जहन में ये आता है कि लेट सपोज अगर ये एक रूम है, ठीक है, और ये रूम बाहर है, ये किसी भी सैटेलाइट का एक रूम है, और अगर मैं उड़ रहा हूँ, है ना, और मैं चाहता हूँ कि यार नीचे की तरफ जो है ग्रेविटी प्रोड्यूस हो जाए, तो ऐसा लगता है स्टूडेंट्स समझते हैं कि ग्रेविटी को पैदा करना है, प्रोड्यूस करना है, इसका मतलब नीचे कोई बड़ी-बड़ी मशीन लगाई जाएंगी जो ऑब्जेक्ट्स को, बॉडीज़ को अपनी तरफ खींच रही होंगी, है ना। तो उनके जहन में एक ही चीज़ बनी होती है कि हमें शायद नीचे की तरफ ग्रेविटी को बनाने के लिए, पैदा करने के लिए नीचे कोई बहुत बड़ी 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 मशीनरीज यूज़ करनी पड़ेंगी, मशीन लगानी पड़ेंगी जो बॉडीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें। ऐसा नहीं है। Artificial gravity बहुत ही आसान चीज़ है और पता है ये तो हमारी डे लाइफ के अंदर एक इतना आसान सा पार्ट है जो हम उससे फेस करते रहते हैं। Artificial gravity को पैदा करना बड़ी बात नहीं है। आपको मैं अभी अभी इसी वीडियो के अंदर एक छोटी सी एग्जाम्पल देकर Artificial gravity पैदा करके दिखा देता हूँ, ठीक है। और ऐसा करने के लिए मैंने एक छोटा सा सेटअप ऑलरेडी किया हुआ है। सेटअप क्या, बल्कि आप इसमें समझिएगा कि मेरे पास कोई बहुत कोई, अ, चीज़ें हैं। एक बॉटल, बॉटल का मैंने ये पेपर वगैरह सब कुछ हटा दिया ताकि आपको इसके अंदर जो मैंने लिक्विड रखा हुआ है ये लिक्विड आपको नजर आए। ये देखें ना, आपको लिक्विड इसके अंदर मौजूद है, ये लिक्विड मौजूद है, ठीक है। अच्छा, अब अगर लेट सपोज ये लिक्विड आपके पास है, अच्छा इसको मैंने कलरफुल कर दिया ताकि आपको, मैं पानी भी रख सकता था इसके अंदर, वो ट्रांसपेरेंट होता है, वो पता नहीं आपको दिखता नहीं दिखता, तो मैंने इसको कलरफुल कर दिया ताकि आपको ये लिक्विड नजर आए कि हाँ भाई लिक्विड है। अच्छा, मैं लेट सपोज अगर इस बॉटल की पोजीशन को रिवर्स कर दूं तो ये इधर आ जाएगा। ग्रेविटी, ग्रेविटी कहाँ, यहाँ की तरफ अट्रैक्ट कर रही है ना, तो ये वाटर हमेशा नीचे की तरफ रहेगा। ये देखें, अगर मैं इसको ऐसे कर दूं तो अब इस तरफ रहेगा। ये तो सिंपल सी बात है, ग्रेविटी की बात हो रही है। ओके, आपको पता है अगर मैं चाहूं आ, मैं इस बॉटल को यूं कर दूंगा और ये पानी नीचे की तरफ नहीं आएगा, ये पानी अभी भी लिक्विड जो है वो यहाँ की तरफ रहेगा। मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं इस साइड पर, आप चाहें ना या मैं चाहूँ, मैं इसके इस बेस की तरफ, बॉटल के बेस की तरफ मुस्तकिल तौर पर ग्रेविटी प्रोड्यूस कर सकता हूँ। आप बोलेंगे हैं ये क्या सर कह रहे हैं, मैं करके दिखा देता हूं आपको। मैं चाहूं ये बॉटल यहां पर हो तब भी लिक्विड यहां पर होगा, मैं चाहूं तो ये बॉटल यहां पर हो तो तब भी सारा का सारा लिक्विड ऐसे ही ऐसे होगा जैसे अभी है यहां पर। और ऐसा करने के लिए पता है क्या होगा, अब आप चेक करें क्या करता हूं मैं। ये देखें, मैंने यहां पर एक स्ट्रिंग ली हुई है, लेट सपोज एक स्ट्रिंग है, मैंने इसको इसके साथ हैंग किया हुआ है और ऑब्वियस सी बात है इसमें ग्रेविटी अभी फिलहाल एक्ट कर रही है डाउनवर्ड। अब मैं काम ही करता हूँ, इस बॉटल को घुमाना स्टार्ट करता हूँ। जब मैं इसको घुमाऊंगा ना, अब आप नोट करिएगा जो मैंने आपको एक बात कही थी कि ये बॉटल यूं हो, यूं हो, यूं हो, तो जहन में रखिएगा ये लिक्विड इधर ही रहेगा। ये बात मैं आपको प्रूव करने जा रहा हूं। मैं इस तरफ, इसकी बेस की तरफ ग्रेविटी प्रोड्यूस करके दिखा रहा हूं आपको किस तरीके से आपने क्या करना है। एक छोटा सा स्टेप आप भी फॉलो कर लिएगा, किसी भी ऑब्जेक्ट में चाहो आप ग्रेविटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अच्छा, ये जब मैं इसको घुमा रहा हूं तो मैं काम ही करूंगा, इस वीडियो वाले पोर्शन को स्लो डाउन कर दूं, ठीक है ना, ताकि आप इसको गौर से देख सकें। हाँ भाई देखें, नाउ, हाँ भाई देखा, मैं जब इस बॉटल को घुमा रहा हूं, इस कंप्लीट घुमाने के सेंस में इसका लिक्विड जब ये स्लो करके देखिएगा, मैं अभी अभी की बात नहीं कर रहा, अभी इस, इस पर नहीं, जब ये बॉटल यहां थी तब भी ये इधर ही था, जब ये बॉटल ऊपर गई तब भी लिक्विड यहां पर था। आप दोबारा चेक कर लें, ये देखें, ये देखें लिक्विड कहां पर है, लिक्विड कहां पर है, लिक्विड अभी तक उसकी बेस की तरफ लगा हुआ है, लिक्विड नीचे नहीं आ रहा, लिक्विड नीचे नहीं आ रहा, समझ रहे हैं? इसका मतलब मैंने इस बॉटल की बेस की तरफ Artificial gravity प्रोड्यूस करते भी, अगर लेट सपोज ये बॉटल है, बॉटल जब ये घूम के ऊपर जा रही है तो इस लिक्विड को तो नीचे आ जाना चाहिए जैसे अभी आ गया, लेकिन घुमाते वक्त ये नीचे नहीं आ रहा। पता है क्यों? क्योंकि घुमाते वक्त कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से ये लिक्विड यहीं पर रह गया। इसका मतलब यहां पर कुछ ना कुछ ऐसा हो गया जिसकी वजह से इस बॉटल में Artificial gravity प्रोड्यूस हो गई। अब इस चीज को मैं डिस्कस करके बताता हूं ऐसा यहां पर क्या हो, हुआ। जब ऑब्जेक्ट्स देखें, जब ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ पे मूव करते हैं तो सर्कुलर पाथ पे मूव करते हुए दो फोर्सेस होती हैं, एक होती है सेंट्रीपिटल और एक होती है सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीपिटल होती है हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर और सेंट्रीफ्यूगल होती है हमेशा अवे फ्रॉम द सेंटर, है ना। आपको मैं एक और आपकी डेली लाइफ से एग्जांपल दूं, आप गाड़ी में बैठे हैं और गाड़ी, कार है, कोई भी व्हीकल है, ठीक है ना, आ, कार के ड्राइवर ने अचानक से राइट टर्न लिया, अचानक से घुमाई गाड़ी, तो हम सब जो फ्री ऑब्जेक्ट्स होते हैं कार के अंदर वो सब के सब अगर राइट की तरफ घुमाई तो हम सब के सब इस तरफ चले जाते हैं, इस तरफ चले जाते हैं, है ना। यानी कि उसने इस तरफ घुमाई, सेंट्रीपिटल फोर्स इस तरफ होगी, टुवर्ड्स द सेंटर होगी, लेकिन हम कहां जा रहे हैं, बाहर, अवे की तरफ जा रहे हैं। इस तरीके से अगर लेट सपोज ड्राइवर मूव करते हुए, गाड़ी को मूव करते हुए लेफ्ट टर्न ले ले, तो आप जब लेफ्ट टर्न ले रहे होंगे तो आप फील करेंगे हम सबके सब इधर इस तरफ जा रहे होंगे, इस तरफ पुश हो रहे होंगे, है ना। तो इसका मतलब अगर वो यूं घुमा रहा है तो हमारी सेंट्रीपिटल फोर्स उस तरफ होनी चाहिए। अगर ये सर्किल बनेगा तो टुवर्ड्स द सेंटर, लेकिन हम अवे की तरफ जा रहे हैं। ये जो चीज अवे की तरफ आपको लेकर जाती है इसको हम कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। किसी भी फ्रेम के अंदर जो फ्री ऑब्जेक्ट्स होते हैं, फ्री ऑब्जेक्ट्स कभी भी सेंट्रीपिटल फोर्स की तरफ नहीं जाते, वो अपने इनर्शिया की वजह से अवे जा रहे होते हैं। मेरा इनर्शिया था, वो मेरा इनर्शिया ये नहीं चाह रहा कि मैं उस तरफ जाऊं, मेरा इनर्शिया चाह रहा है कि मैं अपनी पोजीशन को मेंटेन करूं, तो मैं यहां की तरफ जा रहा हूं, समझ रहे हैं। तो आपका जो बॉडी का इनर्शिया होता है, इनर्शिया की वजह से जो फ्री ऑब्जेक्ट्स होते हैं उस फ्रेम के अंदर, वो फ्रेम आपका कार भी हो सकता है, वो फ्रेम आपका सैटेलाइट भी हो सकती है, वो फ्रेम ये रूम भी हो सकता है। तो जितने भी फ्री ऑब्जेक्ट्स होंगे वो हमेशा अपने सेंट्रीपिटल फोर्स के ओपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं। अब इमेजिन करो, आ, मैं सैटेलाइट के अंदर कुछ पर्सन्स बना देता हूँ। लेट सपोज एक पर्सन ये रहा, फ्लाई कर रहा है, ये एक पर्सन है जो कि फ्लाई कर रहा है, उड़ रहा है, हवा के अंदर उड़ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से एक पर्सन ये रहा जो कि ये यहां पर फ्लाई कर रहा है, उड़ रहा है, हवा के अंदर उड़ रहा है, ठीक है। एक इस चैम्बर में मौजूद है, इस चैम्बर में मौजूद है। अब मैं एक काम ही करता हूं, मैं चाहता हूं कि सैटेलाइट के अंदर जो है ना Artificial gravity प्रोड्यूस हो जाए। तो देखो वही वाली बात, बॉटल के अंदर क्या हुआ कि बॉटल के अंदर जो लिक्विड था ये फ्री था ना, ये फ्री ऑब्जेक्ट है ना। तो जब मैं इसको घुमा रहा हूं तो ये ऑब्जेक्ट अपनी सेंट्रीपिटल फोर्स की तरफ नहीं आ रहा, ये अवे जाने की कोशिश कर रहा है, away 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 जाने की वजह से ये इस बेस की तरफ लगा रहा था, इस बेस को इसने नहीं छोड़ा था, समझ रहे हैं। तो ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं वो सर्कुलर पाथ पर हमेशा जो फ्री ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जो उस फ्रेम के अंदर फ्री होते हैं, वो अटैच नहीं होते, वो हमेशा कहां की तरफ जाते हैं, अवे की तरफ जाते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की तरफ जाते हैं। अब देखें, इमेजिन करो अगर मैं सैटेलाइट को घुमाना स्टार्ट करूं अबाउट इट्स ओन एक्सिस, ये इसको ऐसे स्पिन कर रहा हूं, मैं स्पिन कर रहा हूं, इसको अगर ऐसे घुमाना स्टार्ट करूं तो ये फ्री ऑब्जेक्ट्स है ना, इस पानी की बॉटल के अंदर लिक्विड लिक्विड की तरह ये दोनों बॉडीज बिल्कुल फ्री हैं। अब मुझे बताओ कि इन दोनों बॉडीज को, इन दोनों पर्सन्स को टुवर्ड्स द सेंटर जाना चाहिए या अवे फ्रॉम द सेंटर जाना चाहिए? आपके आंसर्स होंगे sir away from the centre. क्यों? क्योंकि इन फ्री ऑब्जेक्ट्स पर, इन फ्री पर्सन्स के ऊपर कौन सी फोर्स एक्ट करेगी? इनका इनर्शिया जो इनको अवे की तरफ लेकर जाएगा। कौन सी फोर्स एक्ट करेगी? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। इसका मतलब जैसे ही आप इस सैटेलाइट को घुमाना स्टार्ट करेंगे, ऐसे घुमाना स्टार्ट करेंगे, रोटेट करना स्टार्ट करेंगे, इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगी जो इस पर्सन को इधर ले आएगी इस पॉइंट पर, और इस पर्सन के ऊपर अवे फोर्स लगेगी जो इस पर्सन को इस पॉइंट पर लेकर आ जाएगी। और आपको पता है क्या होगा, जैसे ही आप इस बॉडी को मुस्तकिल घुमाते रहेंगे, सैटेलाइट को मुस्तकिल घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे, जैसे मैं बॉटल को जब तक घुमाता जा रहा था तब तक लिक्विड लगा रहा था, कोई मसला नहीं था, वो हमेशा वहीं लगा रहेगा। इसी तरीके से जब तक ये सैटेलाइट घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, जब तक ये पर्सन पर्सन्स इस सैटेलाइट के इस वाले पोर्शन पर लगे रहेंगे। ये कुछ इस तरीके से होगा।
इमेजिन करो ये रूम है, इस रूम का बीच में सेंटर है, आपको दिख नहीं रहा रूम का, जाहिर सी बात है, लेट्स सपोज ये अगर एक रेक्टेंगुलर रूम है या स्क्वायर रूम है तो हर रूम का एक सेंटर होता है ना, मैं कह देता हूँ सामने एक सेंटर है, तो इस रूम का सेंटर सामने, तो मेरी सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ की तरफ होनी चाहिए अगर ये रूम घूमे, अगर इस रूम को हम इसके अबाउट इट्स ओन एक्सिस अगर घुमाना स्टार्ट करें, स्पिन करना स्टार्ट करें, तो हमारा कहाँ की तरफ होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स मेरी कहाँ होनी चाहिए, इधर, और मेरी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहाँ होगी, अवे। तो इमेजिन करो अगर ये घूम इस, इस रूम को हम घुमाना स्टार्ट करें ना, तो मैं एज अ फ्री ऑब्जेक्ट, मैं पता है टुवर्ड्स द सेंटर नहीं जाऊंगा, मैं अवे चला जाऊंगा, यहां पर आके लग जाऊंगा, बोर्ड की तरफ आके लग जाऊंगा, अगर ये मुस्तकिल घूमता रहे। और अगर ये मुस्तकिल घूमता रहे और अगर मैं इस तरफ लगा रहूं ना, तो पता है क्या होगा, मैं इस दीवार पे चल सकता हूं, मैं इस दीवार पे वॉक कर सकता हूं। पता है क्यों? अब जब ये घूमता रहेगा तो मुझे एक फोर्स है जो कि यहां की तरफ के, आप जमीन पे क्यों चल रहे हो, आप जमीन पे स्टेबल क्यों हो? क्योंकि आपको नीचे खींचा जा रहा है, नीचे खींच रहे हैं तो आप स्टेबल होकर खड़े हो गए और आप वॉक कर रहे हैं जमीन के ऊपर। और अगर मुझे इस तरफ खींचा जाएगा इस रूम की मोशन की वजह से, घूमने की वजह से, तो मैं कहूंगा अगर मुझे ग्रेविटी फोर्स यहां पर खींच रही है, ग्रेविटी नहीं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अगर मुझे यहां खींच रही है, तो अब मेरे लिए ये हो गया सेंट, ये हो गया बेसिकली ग्रेविटी का जो जमीन है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इस वॉल के ऊपर बेसिकली चल सकता हूं, तो मैं इस रूम में भी Artificial gravity प्रोड्यूस कर सकता हूं, और वो कहां पर होगी, इन दीवारों पे। तो ऐसा ही होता है कुछ satellites के अंदर। तो satellites को अपने ही एक्सिस के अबाउट रोटेट किया जाता है, रोटेट करने की वजह से centrifugal is the reason behind the artificial gravity. तो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होती है ना, वो ही Artificial gravity होती है जनाब। कोई आपको बड़ी-बड़ी मशीन नहीं चाहिए, हां आपको एक मशीन चाहिए जो कि सैटेलाइट को सिर्फ घुमाए, ये कोई बड़ी बात है, समझ रहे हैं? तो ऑब्जेक्ट्स को घुमाना कोई मुश्किल बात नहीं है। तो इसी वजह से कभी आप किसी भी सैटेलाइट को देख लीजिएगा, उसकी जो मेन फंक्शन होती है ना, वो होती है उसको घुमाना, उसके about own axis. So if we rotate a satellite about its own axis, then the centrifugal force is basically the reason behind artificial gravity. तो ये आ गया रीजन। एक काम करते हैं, इस बात को यहां पर लिख देता हूं मैं यहां पर, क्या <coughs> Artificial gravity is produced in the satellites, in the satellites by rotating them, उनको रोटेट करना है, उनको घुमाना है, by rotating them about their own axis, <clears throat> about their own axis. इस सैटेलाइट को घुमाओ इसके अबाउट, इसके ओन एक्सिस पर, तो उसमें जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगी, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही बेसिकली क्या होगी, वो Artificial gravity के तौर पर एक्ट करेगी। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगी बेसिकली जो Artificial gravity है, जो Artificial gravity है that is provided by the centrifugal force.
सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। रोटेशन की वजह से जो अवे वाली फोर्स होती है बेसिकली वही Artificial gravity होती है। तो हम कहेंगे अगर ये मुस्तकिल घूमता रहेगा चैम्बर, तो चैम्बर का ये वाला जो पोर्शन होगा ये इनके लिए काम करने की जगह होगी, ये जितने भी पर्सन होंगे यहाँ पर चल फिर सकते हैं, यहाँ पर चल फिर सकते हैं। जब ये यहाँ पर चलेंगे तो ये बेसिकली ऐसे खड़े होंगे, ऐसे करके, ऐसे करके ये पर्सन्स यहाँ पर, इनके लिए ये फ्लोर होगा, ये बोलेंगे यार हमारे लिए फ्लोर है। <coughs> इसी तरीके से यहाँ पर ये पर्सन यहाँ पर ऐसे करके खड़े हो सकते हैं, यहाँ पर वर्क करेंगे इस वाले बॉडी पर ऐसे करके ये वर्क कर रहे होंगे, ठीक है। तो उनके लिए ये फ्लोर बन जाएगा। तो आपने यहाँ पर Artificial gravity को प्रोड्यूस कर दिया, और Artificial gravity की एक छोटी सी डेरिवेशन भी है, उस डेरिवेशन को हाथ के हाथ कर लेते हैं कि हमें कितनी स्पीड के साथ घुमाना चाहिए किसी भी सैटेलाइट को कि उसमें ग्रेविटी प्रोड्यूस हो जाए। कौन सी ग्रेविटी? आर्टिफिशियल। और कितनी प्रोड्यूस हो जाए? 9.8। ऐसा तो अपनी मर्जी से घुमाना स्टार्ट कर दो, ऐसा नहीं है। आप अपनी मर्जी से घुमाना स्टार्ट कर दोगे तो ग्रेविटी ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है। हमें किसकी आदत है? हमें आदत है 9.8 की। तो हमें हमेशा हर सैटेलाइट पे, हर स्पेस स्टेशन में 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही चाहिए होती है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो ऐसा करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले से आपको कोई भी साइज का, किसी भी साइज का स्पेस स्टेशन हो, उस किसी भी साइज के स्पेस स्टेशन में आप हमेशा हमेशा 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करवा सकते हैं, यानी कि ग्रेविटी प्रोड्यूस करवा सकते हैं। ऐसा करने के लिए काम ही करते हैं, उस फॉर्मूले को हम ड्राइव करते हैं। सबसे पहले यहां पर कॉन्सेप्ट आएगा, अ, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का। Now the centripetal acceleration, centripetal acceleration of the satellite, of the satellite. आपको पता है जाहिर सी बात है रिवॉल्व कर रहा है, रोटेट कर रहा है, तो उसकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगी। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का हम यहाँ पर फॉर्मूला यूज करने जा रहे हैं, and that formula is A C is equal to 4 pi square R over T square. ये फॉर्मूला आ गया किसका? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का। मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ये ड्राइव करवा चुका हूँ। नहीं पता कैसे बना तो जाके वीडियो देख लीजिएगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के ऊपर मेरी जो मैंने वीडियो अपलोड की हुई है। So this is the third formula of centripetal acceleration. पहला क्या होता है? वी स्क्वायर अपॉन आर, जो मैंने यहां पर आपको बताया था। So four pi, four pi square, sorry, four pi square R upon T square. अब एक काम ही करते हैं कि ये जो आर है, ये क्या आर क्या है? इस एक्सिस से लेकर ये जो इसका रेडियस आ रहा है, मतलब इस स्पेस स्टेशन का जो अपना रेडियस है, हम इसकी बात कर रहे हैं, this is R, this is R, ठीक है। अच्छा, अब एक कंडीशन है यहां पर, आपको पता होगा फ्रीक्वेंसी के बारे में कि frequency is the reciprocal of time period. ये मैं पढ़ाऊंगा आपको, टॉपिक आएगा, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा।
टॉपिक बेसिकली जो चैप्टर है आपका वो है वेव्स वाला, सिंपल हार्मोनिक मोशन वाला। वहां पर जब इसका जिक्र आएगा तो ये बात मैं आपको प्रूव भी करवाऊंगा कि फ्रीक्वेंसी क्या होती है और ये रेसिप्रोकल टाइम पीरियड के क्यों होती है, हर बात मैं आपको प्रूव करवाऊंगा। फिलहाल एक बात ध्यान में रख लो, frequency is the reciprocal of time period. अगर एफ बराबर है वन अपॉन टी के और अगर मैं दोनों जगह पे स्क्वायर करूं तो एफ स्क्वायर के साथ साथ यहां पर क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर। तो अगर एफ बराबर था वन अपॉन टी के तो एफ स्क्वायर बराबर हो जाएगा वन अपॉन टी स्क्वायर के। अब आप चेक करें, यहां पर आपको वन अपॉन टी स्क्वायर नजर आ रहा है ना, इस वन अपॉन टी स्क्वायर की जगह सिंपल कौन आ जाएगा, एफ स्क्वायर। तो मैं यहां पर इसको पुट कर देता हूं, A C is equal to four pi square R into F square. अब आप सोचें सर ये एफ स्क्वायर कहां से आ गया, मैं आपको बता चुका हूं, ये जो अपॉन में टी स्क्वायर है उस अपॉन में टी स्क्वायर की जगह आपने क्या पुट कर दिया, एफ स्क्वायर। तो एफ स्क्वायर बराबर हो गया वन अपॉन टी स्क्वायर के। आगे चलते हैं, हमें फॉर्मूला बनाना है बेसिकली इस फ्रीक्वेंसी का, एंगुलर स्पीड का। फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, एंगुलर स्पीड। यहां पर मैं लिख देता हूं, एफ का मतलब क्या है, एंगुलर स्पीड। हमें इस एफ का फॉर्मूला ड्राइव करना है तो भाई ये सारे के सारे फैक्टर मल्टीप्लाई से वहां चले जाएंगे डिवाइड के अंदर। सो ए सी के अपॉन में कौन कौन आ जाएगा, फोर पाई स्क्वायर और साथ साथ आर, और वहां पर क्या बच गया, सिर्फ और सिर्फ फ्रीक्वेंसी का, यानी कि एंगुलर स्पीड का स्क्वायर बन गया। ठीक है, फ्रीक्वेंसी को हम एंगुलर स्पीड भी कहते हैं और ये बात मैं आपको बता चुका हूं एंगुलर वेलोसिटी के वाले टॉपिक के अंदर। आगे चलते हैं। अच्छा, अगर मुझे एफ का फॉर्मूला ड्राइव करना हो तो स्क्वायर खत्म करने के लिए taking radical on both sides, यहां पर भी रेडिकल, यहां पर भी रेडिकल, तो फ्रीक्वेंसी का देखें फॉर्मूला क्या बन जाएगा, खत्म। ओके, इस रेडिकल में से कौन कौन से फैक्टर बाहर आ सकते हैं, एक फैक्टर फोर बाहर आ जाएगा, फोर का रेडिकल क्या होता है टू, तो ये बन जाएगा वन अपॉन टू, और पाई का स्क्वायर भी रेडिकल से कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब रेडिकल से जो फैक्टर बाहर आ सकते हैं वो कौन कौन है, वन अपॉन टू पाई, और रेडिकल से जो बाहर नहीं आ सके वो कौन कौन है, ए सी अपॉन आर, ये अंदर रह गया और आर भी अंदर रह गया। व्हाट इज ए सी? ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है ना, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का मतलब यहां पर हमें जो वैल्यू चाहिए एक्सेलरेशन की वो कितनी चाहिए, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, है ना, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर चाहिए। इसका मतलब यहां पर एसी उतना ही हो जितनी हमारी आदत है। हमें आर्टिफिशियल जरूर प्रोड्यूस करनी है, ग्रेविटी जरूर प्रोड्यूस करनी है, लेकिन उनकी वैल्यूज उतनी ही होनी चाहिए जिसपे हम उठते बैठते हैं, चलते फिरते हैं। तो हमारी आदत कितनी है, 9.8 की। ज्यादा होगी आपको तंग करेगी, कम होगी तब भी आपको तंग करेगी। जो हमारी एक्चुअल है आपको उतनी ही प्रोड्यूस करनी है। तो इसका मतलब सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी हो, जी जितनी ही हो, यानी कि 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक काम ही करते हैं, इस ए सी की जगह पे इस, ये पुट कर देते हैं one over two pi nine point eight divided by R.
यानी कि 9.8, चलो ठीक है इसको 9.8 ही कर देते हैं, 9.8 डिवाइडेड बाय आर। ये बन गया हमारे पास एक जनरल फॉर्मूला। इसका मतलब ये कि किसी भी साइज का स्पेस स्टेशन हो, किसी भी साइज की सैटेलाइट हो, आप उसकी एंगुलर स्पीड को कैलकुलेट कर सकते हैं, मतलब उसको कितनी एंगुलर स्पीड के साथ घुमाना चाहिए ये पता होना चाहिए। ऐसा नहीं अपनी मर्जी से किसी को तेज घुमा दिया, किसी को हल्का घुमा दिया, तो ये वैल्यू में फर्क आ जाएगा, आप ग्रेविटी उतनी ही प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। तो 9.8 के लिए आपने ये वाला फॉर्मूला यूज करना होगा। अब देखें यहां पर आपको सिर्फ पता है क्या गिवन होगा, रेडियस, कितने साइज की स्पेस स्टेशन है, बस आपको वो वैल्यू गिवन होगी तो आपको पता चल जाएगी कि आपको एंगुलर स्पीड कितनी चाहिए। मतलब किसी भी, आ, किसी भी सैटेलाइट को, डिफरेंट रेडियस के satellites को कितनी स्पीड के साथ घुमाना चाहिए जिसके अंदर 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के हिसाब से ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाए, मतलब Artificial gravity प्रोड्यूस हो जाए। यहां आकर खत्म होता है हमारा चैप्टर gravitation फाइनली, समझ रहे हैं। तो मैंने आपको इस चैप्टर के अंदर, इससे पहले वाली वीडियो के अंदर Weightlessness का कॉन्सेप्ट बताया, और Weightlessness कॉन्सेप्ट के बाद हमने ये चेक किया satellites में Weightlessness क्यों होती है, सब कुछ डिस्कस किया डिटेल के अंदर। और उसके बाद उस सैटेलाइट के अंदर जो Weightlessness की कंडीशन बनने के बाद उसको ख़त्म करने के लिए हमें ग्रेविटी प्रोड्यूस करने के लिए क्या करना पड़ता है, ये भी मैंने आपको डिटेल के अंदर बताया। तो किसी भी ऑब्जेक्ट में आप Artificial gravity प्रोड्यूस कर सकते हो आसानी से, कोई मुश्किल बात उसके अंदर नहीं है। ये मैंने आपको यहाँ पर अभी अभी डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया। बॉटल के अंदर मैंने Artificial gravity प्रोड्यूस करी। तो सैटेलाइट को जब उसके अबाउट, उसके अपने ओन एक्सिस के अबाउट घुमाओगे तो उसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही बेसिकली बिहेव करेगी एज एन Artificial gravity. और Artificial gravity को प्रोड्यूस करने के लिए किसी भी सैटेलाइट को कितनी एंगुलर स्पीड से घुमाना चाहिए उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला भी हमने बना लिया। ठीक है भाई, उम्मीद करता हूँ आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे Weightlessness के हवाले से और Artificial gravity के हवाले से। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.